Hello everyone, Learnaculous Classes के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। तो चलिए आज के नेक्स्ट दस वर्ब को देखते हैं। पहला वर्ब है अरेंज। क्या इसको पढ़ेंगे? अरेंज। क्या पढ़ेंगे? अरेंज। ओके, इसका हिंदी मीनिंग है व्यवस्था करना या कर्म विशेष से सजाना। इसका इंग्लिश मीनिंग देख लेते हैं, to put something in order और इन पार्टिकुलर पैटर्न। कोई भी चीज़ को हम लोग एक ऑर्डर में रखते हैं। फॉर एग्जाम्पल यदि अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में रख रहे हैं, यानी ए बी सी डी इस तरह करके हम लोग उसको अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में रखें। डिसेंडिंग में रखना है, डिसेंडिंग ऑर्डर में रखना है तो डिसेंडिंग, असेंडिंग में ऑर्डर में रखना है तो असेंडिंग ऑर्डर में, या हम लोग को नंबर ऑर्डर में रखना है यानी one two three four five, उसके अकॉर्डिंग, साइज़ के अकॉर्डिंग, मीन्स बहुत तरीके के एक अरेंजमेंट करना उसी को बोलते हैं। मीन्स एक अच्छे क्रमबद्ध वे में आप उसको अरेंज करके रख रहे हैं। ओके, नेक्स्ट मीनिंग कहता है to make plan and preparation so that something can happen in the future. ये बोल रहा है कि प्लान या प्रिपरेशन, कोई भी चीज़ का प्रिपरेशन या कि तैयारी करना। फॉर एग्जाम्पल प्लान कोई भी चीज़ हम लोग करते हैं, फॉर एग्जाम्पल एक बर्थडे प्लान करते हैं या तो प्रिपरेशन करते हैं, तो उसके लिए क्या करना पड़ता है हम लोगों को? सबसे पहले अरेंजमेंट करना पड़ता है चीज़ों का कि क्या क्या लगेगा बर्थडे पार्टी में, कब होना है, उसके लिए पहले क्या करना है, शादी में जब हम लोग कोई चीज़ प्रिपेयर करते हैं तो क्या क्या अरेंजमेंट करना पड़ता है। Means lots of thing you are arranging. Okay, for for why, just because कि वो सब कुछ सही से हो। तो ये वर्ड का कहाँ यूज़ हम लोग का होता है ये पता चल गया कि अरेंज कहाँ पे यूज़ होता है। ओके, अब इससे रिलेटेड हम लोग सारे इसके फॉर्म्स को देखते हैं। पास्ट सिंपल में अरेंज्ड, पास्ट पार्टिसिपल में अरेंज्ड, प्रेजेंट पार्टिसिपल में अरेंजिंग, थर्ड पर्सन सिंगुलर में अरेंजेस, राइट। अब इससे रिलेटेड एक Sentence को देखते हैं। The book were arranged in alphabetical order. ये बोल रहा है पुस्तकों को वर्णानुक्रम में व्यवस्थित किया गया है। ओके, ये जो बुक हमारा ये जो कर रहा है फिगर में क्या है, एक एक करके अरेंज किया गया है, मीन्स अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में, यानी कि पहले A B C D E इस तरह कर करके सारे बुक को अरेंज किया गया है। Is that okay? चलिए अब नेक्स्ट वर्ब को देखते हैं। नेक्स्ट वर्ब हमारा है अरेस्ट। क्या इसको पढ़ेंगे? अरेस्ट। क्या पढ़ेंगे? Arrest. Okay, it Hindi meaning क्या है? गिरफ्तार करना। इसका मतलब क्या है? गिरफ्तार करना। English meaning, when the police arrest somebody they take him or her prisoner in the question him or about the crime. Police जब कोई भी क्राइम होती है तो क्या करता है, किसी को पकड़ता है। मीन्स जब वो पकड़ता है तो उस उसी जगह पे उसको क्या बोलते हैं कि वो अरेस्ट हो गया, मीन्स उसको अरेस्ट कर लिया गया है पुलिस के द्वारा। ओके, या हम लोग बोलते हैं क्या उसको अरेस्ट किया गया है, किस बेसिस पे, कोई क्राइम हुआ है उसके पूछताछ के बेसिस पे, या कोई क्राइम उससे हो गया उसको जेल ले जा ले जा रहा है, इसीलिए उसको अरेस्ट कर लिया गया है। Is that okay कि अरेस्ट कहाँ पे यूज होता है? चलिए इससे रिलेटेड हम लोग सारे फॉर्म्स देखते हैं। पास्ट सिंपल में अरेस्टेड, पास्ट पार्टिसिपल में अरेस्टेड, प्रेजेंट पार्टिसिपल में अरेस्टिंग, थर्ड पर्सन सिंगुलर में अरेस्ट्स। ओके, चलिए इससे रिलेटेड हम Sentence देखते हैं। Police is arresting that person. Police is arresting that person, it means police उस शख्स को गिरफ्तार कर रही है, कुछ किया होगा वैसा कांड, इसके वजह से उसको क्या कर रहा है, पुलिस गिरफ्तार कर रही है। ओके, ये Sentence इस तरह होगा। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट वर्ब को देखते हैं। नेक्स्ट वर्ब हमारा है अराइव। क्या इसको पढ़ेंगे? अराइव। क्या पढ़ेंगे? अराइव। ओके, इसका हिंदी मीनिंग क्या है? पहुंचना। हिंदी मीनिंग क्या है? पहुंचना। इसका इंग्लिश मीनिंग देखते हैं, to reach the place to which you are travelling और टू कम और हैपन। ये बोल रहा है कि उस जगह पे जहां आप जा, स्टार्ट किए हैं जाने के लिए और आप उस जगह पे पहुंच चुके हैं। ओके, या तो बोल रहा है टू कम और हैपन, या कोई चीज़ जिसका आने आप बहुत देर से इंतज़ार कर रहे थे वो चीज़ आपका आ चुका है या वो चीज़ हो चुका है जिसका आप इंतज़ार कर रहे थे, उस जगह पे ये वर्ड का यूज़ होता है अराइव का। ओके, मीन्स पहुँचना। इसका हम लोग अब सारे फॉर्म्स को देखते हैं। अराइव का हिंदी मीनिंग क्या है, सॉरी अराइव का पास्ट सिंपल में क्या इसको बोलेंगे? अराइव्ड। पास्ट पार्टिसिपल में अराइव्ड, प्रेजेंट पार्टिसिपल में अराइविंग, थर्ड पर्सन सिंगुलर में अराइव्स। ओके, इससे रिलेटेड हम सारे सेंटेंस को देखते हैं। The day of the wedding had finally arrived. ये बोल रहा है आखिरकार शादी का दिन आ ही गया। ओके, बहुत देर से इंतजार कर रही थी ये बंदी, बहुत देर से इंतजार कर रही थी कि मेरा शादी कब होगा, कब होगा, कब होगा। अब वो चीज़, वो पल, वो आ चुका है। Okay, means the day of the wedding had finally arrived. Okay, चलिए नेक्स्ट वर्ड को देखते हैं। नेक्स्ट वर्ड हमारा है आस्क। क्या इसको पढ़ेंगे? आस्क। क्या पढ़ेंगे? आस्क। ओके, इसका हिंदी मीनिंग क्या है? पूछना। हिंदी मीनिंग पूछना। English meaning to put a question to somebody in order to find out some information. किसी ची-, किसी भी व्यक्ति से कोई इन्फॉर्मेशन पूछ रहे हैं तो इस जगह पे हम लोग ये वर्ड का यूज़ करते हैं। Can I ask you some questions, means क्या मैं आपसे कुछ क्वेश्चंस पूछ सकता हूँ, उस लाइक that, इस तरह से हम लोग पूछ सकते हैं। या to request that somebody gives you something और डज समथिंग फॉर you. या हम लोग पूछ सकते हैं, किसी को हम लोग बोलते हैं कि वो कॉफ़ी के लिए पूछी है आपसे, वो कॉफ़ी के लिए पूछी है, तो उस जगह पे हम लोग ये वर्ड यूज़ करते हैं। ओके, इसके सारे फॉर्म्स को सबसे पहले हम लोग देखते हैं। पास्ट सिंपल में आस्क्ड, पास्ट पार्टिसिपल में आस्क्ड, प्रेजेंट पार्टिसिपल में आस्किंग, थर्ड पर्सन सिंगुलर में आस्क्स। ओके, अब इससे रिलेटेड हम लोग सेंटेंस को देखते हैं। She sat down and asked for a cup of tea. ये बोल रहा है वह बैठ गई और एक कप कॉफ़ी मांगी। किससे मांगी भाई? जो वेटर होगा या तो फिर वहाँ का जो सर्वर होगा उसी से वो मांगी। तो चलिए अब हम लोग नेक्स्ट वर्ब को देखते हैं। नेक्स्ट वर्ब हमारा है असेंबल। नेक्स्ट वर्ब में क्या है? असेंबल। क्या इसको पढ़ेंगे? असेंबल। ओके, इसका हिंदी मीनिंग क्या है? इकट्ठा करना। हिंदी मीनिंग इकट्ठा करना। अब इंग्लिश मीनिंग देखते हैं इसका। टू कम टुगेदर और bring somebody something together in a group. ये बोल रहा है कि कोई भी चीज़ को एक ग्रुप में आना या किसी सामान को एक जगह एक ग्रुप में मिला के रखना, उस, उस जगह पे हम लोग क्या वर्ड का यूज़ करते हैं? असेंबल। क्या यूज करते हैं? असेंबल। फॉर एग्जाम्पल इस वर्ड को हम लोग समझते हैं कि मोबाइल कोई एक कंपनी बनाती नहीं है, डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स बनाती है और उस पार्ट्स को एक जगह ले, ले जाया जाता है और वहाँ पे क्या किया सारे पार्ट्स को एक मदरबोर्ड में उसका पेच कर दिया जाता है ताकि वो चल सके। और उस, उस जगह पे क्या हम लोग वर्ड यूज़ करते हैं कि वो डिवाइस को असेंबल किया है, मीन्स कोई कंपनी असेंबल की है उस चीज़ को। ओके, डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स को, चाहे वो सिस्टम से रिलेटेड हो, आई मीन कंप्यूटर से रिलेटेड हो, चाहे वो मोबाइल से रिलेटेड हो या कोई भी इलेक्ट्रॉनिक पार्ट से रिलेटेड हो, सारे चीज़ को क्या किया जाता है? असेंबल किया जाता है। मीन्स सारे छोटे छोटे पार्ट्स को एक जगह इकट्ठा किया जाता है और उसको सुचारू रूप से चलाया जाता है। ओके, चलिए अब इससे रिलेटेड सारे इसके वर्ब्स के फॉर्म को देखते हैं। पास्ट सिंपल में असेंबल्ड, पास्ट पार्टिसिपल में असेंबल्ड, प्रेजेंट पार्टिसिपल में असेंबलिंग, थर्ड पर्सन सिंगुलर में असेंबल्स। ओके, चलिए इससे रिलेटेड एक Sentence को देखते हैं। We assembled new computer for our class, यानी हमने अपनी कक्षा के लिए नया कंप्यूटर असेंबल किया। कोई क्लास चला रहा होगा, अब उसको एक, अ, असेंबल करना था system according to their use, और उसने क्या किया, डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स को अपने मदरबोर्ड में लगाया, एक जैसे इसको रिक्वायरमेंट होगा, यानी कि उसका सिस्टम चकाचक हो गया, मीन्स वो असेंबल कर लिया अपने सिस्टम को अपने क्लास के according. Is that okay. Next word हमारा है असर्ट। क्या प-, इसको पढ़ेंगे? असर्ट। क्या पढ़ेंगे? असर्ट। ओके, दावा करना या जोर देना, दूसरों का ध्यान व आदर पाने के लिए आत्मविश्वासपूर्ण व्यवहार करना, राइट। इसका इंग्लिश मीनिंग देखते हैं। To say something clearly and firmly, means अपना आत्मविश्वास, जो भी हमारे पास नॉलेज है, जो भी आप ये आत्मविश्वास एंड कॉन्फिडेंस के साथ किसी के सामने प्रस्तुत कर रहे हैं या फिर कोई कर रहा है, तो उस जगह पे हम लोग क्या बोलेंगे? Assert. Okay, to behave in a determined and confident way to make people listen to you, to get what you want, यानी कि जो भी आपके पास है वो सब कुछ सबको अटेंशन में लाने के लिए आप एकदम कॉन्फिडेंटली सब कुछ व्यक्त कर रहे हैं, मीन्स सब कुछ क्या उसको बोलते हैं कि एक्सप्रेस कर रहे हैं हर एक चीज़ों को। ओके, चलिए अब इससे रिलेटेड हम लोग सारे फॉर्म्स को देखते हैं। असर्ट से पास्ट सिंपल में असर्टेड, पास्ट पार्टिसिपल में असर्टेड, प्रेजेंट पार्टिसिपल में असर्टिंग, थर्ड पर्सन सिंगुलर में असर्ट्स। ओके, अब इससे रिलेटेड हम लोग Sentence को देखते हैं। Sentence हमारा है you ought to assert your authority, means आपको अपने अधिकार का दावा करना चाहिए। ओके, मीन्स जो भी आपका रिक्वायरमेंट है, यदि वो अथॉरिटी नहीं पूरा कर रहा है तो अपने अधिकार के लिए आपको खुद लड़ना पड़ेगा। ओके, ये आत्मविश्वास के साथ किसी को कहा गया। नेक्स्ट हमारा है असॉर्ट। क्या इसको पढ़ेंगे? असॉर्ट। क्या क्या प्रोनाउंस करेंगे? असॉर्ट। ओके, हिंदी मीनिंग इसका क्या है? छांटना। ओके, इसका इंग्लिश मीनिंग देखते हैं। Of genes or characteristics become disturbed among cells or progeny, place in order, classify. अब इसका इंग्लिश मीनिंग क्या हम लोग Sentence में देखते हैं अच्छे से। ओके, चलिए पास्ट सिंपल में असॉर्टेड, पास्ट पार्टिसिपल में असॉर्टेड, प्रेजेंट पार्टिसिपल में असॉर्टिंग, थर्ड पर्सन सिंगुलर में असॉर्ट्स। ओके, चलिए अब इससे Sentence देखते हैं। The new leader's statement does not assort with his party principles. ये बोल रहा है नए नेता का बयान उसकी पार्टी के सिद्धांतों में मेल नहीं खाता है, यानी उसके पार्टी का कॉन्सेप्ट कुछ और होगा लेकिन उसके पार्टी के जो मेंबर होंगे वो कुछ और ही बोल रहा है। मीन्स वो, मीन्स वो छांट नहीं पा रहा, मीन्स छटा जा रहा है। वो एक ग्रुप में जो भी उसका सिद्धांत था, मीन कि उसके पार्टी का, उससे वो अलग थलग बोल रहा है या अलग थलग प्रोमिसेस कर रहा है, अ, लोगों को, तो वो गलत है। मीन्स वहाँ वो असोर्टेड हो रहा है। ओके, तो किस तरह हम लोग का ये वर्ड यूज होता है ये पता चल गया। और यहाँ पर बोल रहा है, अब इंग्लिश में इनको हम लोग एक्सप्लेन करते हैं कि बिकम डिस्ट्रीब्यूट अमंग सेल्स और प्रोजेंस मीन्स जो भी जितने भी सेल कलेक्शन है वो भी क्या हो रहे हैं, अलग हो रहे हैं सबसे। मीन्स वो अलग करना सारे सेल्स को, I mean different different characteristics होंगे उनके, मीन लक्षण होंगे, तो उस चीज़ को अलग करना ही क्या वो हम लोग बोलते हैं असॉर्टेड। नेक्स्ट जो हमारा है Assume, क्या इसको पढ़ेंगे? Assume, राइट, मानना, प्रमाण ना होते हुए भी किसी के बातों को सत्य मान लेना। उसके पास प्रूफ नहीं है फिर भी आप उसकी बातों को क्या कर रहे हैं, विश्वास कर रहे हैं, मीन्स आप एक Assume कर रहे हैं कि नहीं हो सकता इन फ्यूचर वो सही हो। नेक्स्ट क्या कह रहा है, किसी के बात के सत्य होने की आशा या अपेक्षा रखना। वही बात है कि आप किसी के बातों को, अ, वो सही अभी नहीं है लेकिन हो सकता है इन फ्यूचर सही हो, मीन्स आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं। ओके, तो उस जगह पे कौन सा वर्ड यूज होगा, Assume. ओके, इससे रिलेटेड हम लोग इंग्लिश में देखते हैं इसका मीनिंग क्या है। To expect, sorry, to accept और believe that something is true even though you have no proof. Means उसके पास कोई प्रूफ नहीं है उसके पास, लेकिन फिर भी आप उसकी बातों को क्या कर रहे हैं, विश्वास कर रहे हैं। मीन्स सेम थिंग वही रिपीट कर रहा है चीज़ों को। Okay, to expect something to be true, to pretend to have something body और समथिंग, राइट, सब कुछ वही है। चलिए अब इससे रिलेटेड हम लोग सारे फॉर्म्स को देखते हैं। पास्ट सिंपल में अज्यूम्ड, पास्ट पार्टिसिपल में अज्यूम्ड, प्रेजेंट पार्टिसिपल में अज्यूमिंग, थर्ड पर्सन सिंगुलर में अज्यूम्स, राइट। अब चलिए इससे रिलेटेड हम लोग Sentence को देखते हैं। I assume that you have the necessary documents, means मुझे लगता है कि आपके पास आवश्यक दस्तावेज है, राइट। किसी के पास कुछ अप्लाई करना होगा, अ, कुछ कुछ रिक्वायरमेंट्स हो, होना होगा, मीन्स पेपर्स वर्क का, तो वहाँ पे अगर हो सकता है कि आपके पास होगा, मैं एक्सपेक्ट करता हूँ कि आपके पास ये ये डॉक्यूमेंट्स है, आप उस पर अप्लाई कर सकते हैं इसके बाद। ओके, जस्ट ये Sentence यही कह रहा है। ओके, नेक्स्ट जो हमारा है Astonish. क्या है? Astonish. क्या है? Astonish. क्या है? Astonish. ओके, चकित करना, यानी कि विस्मयचकित कर देना, अचंभे में डाल देना, यानी कि सडनली वो चीज़ उसके सामने आ गया या वो चीज़ हो गया जो उसने कभी एक्सपेक्ट ही नहीं किया था, मीन्स वो कभी सोची भी नहीं होगी या फिर सोचा नहीं होगा कि ऐसा हो सकता है। उस जगह पे कौन सा वर्ड हम लोग यूज़ करते हैं? Astonish. ओके, चलिए अब इसका इंग्लिश मीनिंग देखते हैं। To surprise somebody very much, means बहुत ही अत्यधिक उसको सरप्राइज कर देना, मीन्स अचंभित कर देना कि ये क्या हो गया या ये कैसे हो सकता है। ओके, लाइक that. चलिए अब इससे रिलेटेड हम लोग सारे फॉर्म्स को देखते हैं। पास्ट सिंपल में एटोनिस्ट, पास्ट पार्टिसिपल में एटोनिस्ट, प्रेजेंट पार्टिसिपल में एस्टोनिशिंग, थर्ड पर्सन सिंगुलर में एस्टोनिशेस, राइट। इससे रिलेटेड हम लोग Sentence को देखते हैं। Sentence है she astonished everybody by announcing her engagement, means उन्होंने अपनी सगाई का ऐलान कर सबको चौंका दिया। मीन्स ये किसी को पहले बताई नहीं होगी कि मेरा ये होने वाला है शादी वगैरह, तो वो सडनली क्या हुआ, सबके सामने वो बोले कि मेरा एंगेजमेंट हो रहा है, मीन्स अनाउंस की वो, तो सबको अचंभित हो गया कि सडनली कैसे, like that. Okay, next verb, next verb हमारा है अटैच। नेक्स्ट वर्ब क्या है? अटैच। क्या इसको पढ़ेंगे? अटैच, राइट। अब इससे रिलेटेड हम लोग इसके हिंदी मीनिंग को देखते हैं। जोड़ना, लगाना, बांधना, संकलन करना, से संबंध करना या होना, राइट। अब ये सारे मीनिंग्स हम लोग Sentence में समझ में आएगा और भी एक्सप्लेन करते हैं इंग्लिश मीनिंग के साथ। To fasten, to join something to something, means कोई भी चीज़ों को बहुत जल्द हम लोग क्या कर रहे हैं, मीन्स जोड़ रहे हैं कोई भी चीज़ों को, या उससे वो जुड़ा हुआ है, मीन्स अटैच्ड है, राइट। चलिए, to make somebody something, to join, belonging to somebody और समथिंग, मीन्स वही बात है कि कोई आदमी किसी से जुड़ा हुआ तो वही बोलता है कि वो इसके साथ अटैच है। कोई भी कंपनी किसी के साथ जुड़ी हुई है तो बोलते हैं वो कंपनी उसके साथ अटैच है। कोई भी डॉक्यूमेंट्स किसी और डॉक्यूमेंट्स का अटैच करना है, मीन्स हमको उसके साथ अटैच करना है। ओके, लाइक दैट। ये वर्ड्स का यूज इस तरह होता है। अब इसे ये अटैच वर्ड का सारे फॉर्म्स देखते हैं हम लोग। पास्ट सिंपल में अटैच्ड, पास्ट पार्टिसिपल में अटैच्ड, प्रेजेंट पार्टिसिपल में अटैचिंग, थर्ड पर्सन सिंगुलर में अटैच, राइट। अब इससे रिलेटेड एक सेंटेंस को देखते हैं। The research centre is attach to the university. ये बोल रहा है अनुसंधान केंद्र विश्वविद्यालय से जुड़ा हुआ है, मीन्स ये कोई प्रॉपर्टी होगा जहाँ पे एक ही कैंपस में दोनों होगा, मीन्स अटैच्ड है दोनों। इज दैट ओके? तो आज के लिए बस इतना ही। हम लोग आज के दस वर्ब को देख लिए। अब हम लोग नेक्स्ट डे फिर देखेंगे दस वर्ब, और मुझे उम्मीद है कि आप लोग सही से कर रहे होंगे, मीन्स प्रोनाउंस कर रहे होंगे, सारे सेंटेंस को रिपीट करके बोल रहे होंगे, हिंदी मीनिंग, इंग्लिश मीनिंग, उसके सारे फॉर्म्स, हर एक चीज़ आप लोग कॉपी में नोट कर रहे होंगे जो सीरियस स्टूडेंट हैं। और आशा करता हूँ कि बहुत जल्द हम और हम लोग मिल के फिर से एक नया सीरीज स्टार्ट करने वाले हैं, आई मीन स्पोकन का, जो कि बेस से एकदम स्टार्ट करेंगे। यहाँ तो बस एलिमेंट उसका हम लोग दे रहे हैं, आई मीन हम लोग कर रहे हैं, वर्ब वगैरह हो गया, वर्ड्स वगैरह कुछ दिन बाद होगा, और फिर हम लोग क्या करेंगे, सारे एक एक चीज़ का स्ट्रक्चर्स वाइज हम लोग स्टार्ट कर देंगे। ओके, तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। Thank you class.